नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube channel PFP में। आज हम एक धमाकेदार स्ट्रैटेजी के बारे में बात करने वाले हैं जिससे swing trading में शानदार पैसा बन सकता है। इस वीडियो में स्ट्रैटेजी की पूरी जानकारी प्राप्त करेंगे, स्ट्रैटेजी कैसे अप्लाई करनी है, कहां पर काम करेगी, कहां पर स्टॉप लॉस हिट हो जाएंगे और कहां पर फेल हो जाएगी ये स्ट्रैटेजी, ये भी मैं आपको बताने वाला हूं। स्ट्रैटेजी का नाम है moving average strategy. Moving average का सिंपल मतलब है ये एक ऐसा टेक्निकल इंडिकेटर है जो कि आपको बताता है कि पर्टिकुलर टाइम पीरियड में स्टॉक का क्या मूवमेंट रहा है। अगर आपने चार्ट पर 50 डेज का moving average लगाया तो आपको ये पता चलेगा पिछले 50 ट्रेडिंग सेशन में एवरेज मूवमेंट क्या देखने को मिला है। लेकिन डेफिनेशन से तो पैसा नहीं बनने वाला है, एग्जीक्यूशन से पैसा बनने वाला है। तो एग्जीक्यूशन कैसे करना है ये समझ लेते हैं। दो moving average की जरूरत है, एक है ट्वेंटी डेज का moving average, दूसरा है फिफ्टी डेज का moving average. दोनों ही एक्सपोनेंशियल moving average है, दोनों ही ई एम ए है, दोनों ही ऊपर जाने चाहिए, दोनों आपको राइजिंग में दिखने चाहिए। उसमें भी 20 डेज का moving average 50 डेज के moving average से ऊपर होना चाहिए। ये कंडीशंस अगर फुलफिल नहीं होती है आपको ट्रेड नहीं लेना है। और सेटअप कैसा है, सेटअप देखिए मार्केट में तेजी चल रही है, उसके बाद जब स्टॉक में आपको करेक्शन देखने को मिल जाता है, जब भी आपको ये दोनों moving average के बीच में ये एरिया में अगर आपको कोई भी बुलिश कैंडल नजर आती है तो आपको समझना है कि यहां पर अभी ट्रेड हमें एक्टिव करना है। ट्रेड कब एक्टिव करना है, बुलिश कैंडल बन जाती है उसके अगले दिन पर एक्टिव करना है। ये बुलिश कैंडल का निर्माण हो चुका है तो एक्टिव कब करेंगे, एक्टिव इसके हाई के ऊपर करना है, यहां पर आपको बाय करना है। यहां पर बाय हो गया, स्टॉप लॉस कहां पर है, स्टॉप लॉस आपको देखना पड़ेगा कि ये जो दो लास्ट कैंडल है उसका लो कौन सा, सबसे ज्यादा नीचे वाला लो कौन सा है। यहां पर हमें ये ज्यादा लो नजर आता है तो यहां पर इसके थोड़ा सा नीचे आपको स्टॉप लॉस लगाना है। सपोज ये हंड्रेड रुपीज का लो था तो आपको यहां पर 99.9 या फिर 99.8, 99.5 ऐसा स्टॉप लॉस लगाना है। तो टारगेट क्या होगा, टारगेट डबल हो जाएगा। कहां पर आपने बाय किया, सपोज आपने 102 पर बाय किया, आपका स्टॉप लॉस था हंड्रेड रुपीज का, तो आपका टारगेट क्या होगा, आपका टारगेट होगा 104। जितना डिफरेंस है बाय माइनस एसएल, जो डिफरेंस बनकर आता है उसे मल्टीप्लाई बाय 2 कीजिए, आपका टारगेट आपको मिल जाएगा। कुछ पॉइंट्स आपको जो ध्यान में रखने चाहिए, ये सिर्फ आपको डेली कैंडल पर करना है क्योंकि हम ये स्विंग ट्रेड कर रहे हैं। वीकली कैंडल पर ये कई बार सही नहीं दिखाई देता, तो डेली कैंडल पर आपको ये फॉलो करना है। और दोनों moving average क्लियरली राइजिंग होने चाहिए। कहीं पर भी आपको कंफ्यूजन होता है कि यहाँ पर ये थोड़ा राइजिंग हो रहा है, थोड़ा नहीं हो रहा है, तो बस अवॉइड कर दीजिए। दोनों राइजिंग होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और ट्वेंटी डेज का moving average फिफ्टी डेज के moving average से ऊपर होना चाहिए। और आरएसआई के साथ आप क्रॉस चेक कर लीजिए, आरएसआई 40 से 80 के बीच में होना चाहिए, 40 के नीचे नहीं होना चाहिए और 80 के ऊपर भी नहीं होना चाहिए। एग्जीक्यूशन कैसे करना है, जो बुलिश कैंडल हमें बनता हुआ नजर आया उसके हाई के ऊपर करना है। एसएल कहां पर रखना है, जो लोएस्ट लो था उसके नीचे आपको एसएल रखना है। टारगेट क्या है, जो डिफरेंस है आपने जहां पर बाय किया और जो आपका स्टॉप लॉस था, जो डिफरेंस है उसका डबल कर देना है। ये हो गया आपका ट्रेड, ये हो गया आपको बाय प्राइस मिल गया, स्टॉप लॉस मिल गया और टारगेट भी मिल गया। तो अब यहां पर देख लेते हैं कि कैसा परफॉर्म कर रहा है ये ट्रेड। आप देख पाएंगे महिंद्रा एंड महिंद्रा का चार्ट है, स्टॉक में अच्छी तेजी देखने को मिल रही है। दोनों ही Moving Average आपको ऊपर जाते हुए नजर आते हैं और दोनों Moving Average के बीच में एक बुलिश कैंडल का निर्माण हुआ, एक हैमर टाइप की कैंडल आपको बनती हुई नजर आती है। ये हैमर अगर रेड कलर का होता तो भी ये बुलिश ही होता, ये ध्यान में रखिए, क्योंकि नीचे के लेवल से हमें बहुत ही ज्यादा बाइंग होती हुई नजर आती है। तो यहाँ पर आपका बाय कहाँ पर है, इस लेवल पर आपका बाय हो गया। स्टॉप लॉस क्या है, ये हमें लो दिखाई दिया, ये आपका स्टॉप लॉस हो गया और आप देख पाएंगे उसके बाद एक अच्छी तेजी देखने को मिली, आपका टारगेट हिट होता हुआ नजर आया है। नेक्स्ट है एक्सिस बैंक में, यहाँ पर आपको दो ट्रेड देखने को मिले। आप देख पाएंगे यहाँ पर एक बुलिश कैंडल है, उसके बाद भी स्टॉक ऊपर गया, फिर से आपको गिरावट नजर आई, फिर से यहाँ पर सपोर्ट लिया, एक अच्छी तेजी देखने को मिली। यहाँ पर तो आपको बुलिश एंगल्फिंग पैटर्न भी देखने को मिला, डबल क्रॉस चेक हो गया, उसके बाद आपको वापस तेजी कंटिन्यू रहती हुई नजर आई है। और आरएसआई भी आप देख पाएंगे दोनों बार 40 प्लस आरएसआई हमें दिखाई पड़ता है, तो स्ट्रेंथ भी आपको अच्छी दिखाई पड़ती है। कई बार आपको ऐसे स्टॉक मिल जाएंगे जो कि बार-बार आपकी बाय कंडीशन को फुलफिल करते जाएंगे, बार-बार आपको ट्रेड मिल जाएंगे। एग्जांपल लेते हैं सुप्रीम इंडस्ट्री का, पहला ट्रेड यहां पर मिला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा और सातवां ट्रेड यहां पर देखने को मिला। आरएसआई से क्रॉस चेक कर सकते हैं, 40 के ऊपर है, 80 के नीचे। तो ये पर्टिकुलर स्टॉक में बार-बार आपको ट्रेड मिल रहे हैं। इसका सिंपल मतलब है कि स्टॉक फिलहाल ट्रेंडिंग चल रहा है। आपके लिए एक अच्छी बात है कि आपको एक ऐसा स्टॉक मिल गया जो कि आपकी स्ट्रैटेजी को फॉलो करता है, आपकी स्ट्रैटेजी की रिस्पेक्ट करता है। कई बार कैसा होता है, एक ही पर्टिकुलर स्टॉक सेम स्ट्रैटेजी पर हमें एक साल तक चलता हुआ नजर आता है। तो आपके लिए अच्छी बात है, जब तक आपकी बाय कंडीशंस फुलफिल होती है वहां पर आपको ट्रेड करना चाहिए। लेकिन एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, ऐसा है तो स्टॉप लॉस कब हिट होगा ये भी पता होना चाहिए। जब आप ट्रेडिंग करते हैं तो टारगेट कब हिट होता है ये तो लोग पूछ लेते हैं, लेकिन स्टॉप लॉस की प्रोबेबिलिटी क्या है, कब स्टॉप लॉस हिट हो सकता है, ये जानना भी जरूरी है। एमजीएल का एग्जाम्पल लेते हैं, एमजीएल ऊपर जा रहा है, सारी कंडीशंस हमारी फुलफिल होती है, आरएसआई 40 के ऊपर है, 20 डेज 50 डेज दोनों ही राइजिंग है, 20 डेज का Moving Average 50 डेज के ऊपर भी है। और आप देख पाएंगे यहां पर हमें बाय करने का इंडिकेशन मिल जाता है, यहां पर बाय भी किया, स्टॉप लॉस हमारा ये है, उसके बाद स्टॉक में आपको स्टॉप लॉस हिट होता हुआ नजर आया। एक और एग्जांपल लेते हैं हीरो मोटोकॉर्प का, स्टॉक ऊपर जा रहा है, आरएसआई 40 अबोव है, अगर बात करें इसके 20 डेज के और 50 डेज के Moving Average के बारे में तो वो भी हमारी कंडीशंस फुलफिल हो जाती है। हमारा बाय ऑर्डर हमें मिल जाता है, इंडिकेशन यहाँ पर मिलता है, बाय यहाँ पर किया, स्टॉप लॉस यहाँ पर है। उसके बाद भी स्टॉक आपको नीचे आता हुआ नजर आया। तो स्टॉप लॉस कब हिट होगा? जब आपका ट्रेंड रिवर्स हो जाता है। कंटिन्यूअसली तो स्टॉक कभी भी ऊपर नहीं जा सकता, उसे नीचे भी आना पड़ेगा, उसे थोड़ा सा रिवर्सल दिखाना पड़ेगा। तो हीरो मोटोकॉर्प में एक अच्छी तेजी देखने को मिली और यहाँ पर स्टॉक रिवर्स होता हुआ नजर आया। तो ऐसे समय पर आप कुछ नहीं कर सकते, आपका स्टॉप लॉस हिट होने ही वाला है। एमजीएल में भी सिमिलर सिचुएशन थी, स्टॉक कंटिन्यूअसली ऊपर जा रहा था, ट्रेंड अच्छा चल रहा था, लेकिन कभी ना कभी करेक्शन देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आपको गिरावट देखने को मिले, यहाँ पर ट्रेंड जब रिवर्स होता है तब आपको स्टॉप लॉस हिट होता है। ये अवॉइड करने का कोई रास्ता नहीं है, ये आपको करना ही पड़ता है। अगर कोई रास्ता होता तो ऑफकोर्स एक ही स्ट्रेटेजी बेस्ट होती है, इसीलिए अलग अलग स्ट्रेटेजीज का निर्माण हुआ है। सभी स्ट्रेटेजीज के अपने फायदे होते हैं, अपने नुकसान होते हैं। तो जब भी ट्रेंड रिवर्स हो जाएगा तो आपका स्टॉप लॉस हिट होता हुआ नजर आएगा। अब मैं आपको ये बताऊंगा कि इस ट्रेडिंग सिस्टम के फॉल्ट क्या है, कहां पर आपको ये ट्रेडिंग सिस्टम काम में नहीं आने वाली है। एग्जांपल के साथ समझाऊंगा। सीडीएसएल का चार्ट है, सब कुछ अच्छा है, 2050 राइजिंग, आरएसआई भी 40-80 के बीच में, फिर भी हमें ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी नजर नहीं आती है। दूसरा स्टॉक है रिलायंस इंडस्ट्री, सब कुछ अच्छा है, 2050 राइजिंग और आरएसआई भी 40-80 के बीच में, फिर भी यहाँ पर बाइंग अपॉर्चुनिटी नजर नहीं आती है। इसका मतलब है जो स्टॉक एक्सट्रीमली बुलिश है वहां पर आपको ये स्ट्रैटेजी काम होती हुई नजर नहीं आएगी। हमारा मेन बाइंग कंडीशन क्या है कि स्टॉक आपको 20 और 50 डेज के Moving Average के बीच में आना चाहिए, वहां पर सपोर्ट लेना चाहिए, वहां पर एक बुलिश कैंडल का निर्माण होना चाहिए तो हम खरीदारी करेंगे। लेकिन जो स्टॉक एक्सट्रीमली बुलिश होते हैं वो इतना गिरते हुए नजर नहीं आते, वो 20 डेज के Moving Average को टच करते हैं और वहां से वापस आपको तेजी कंटिन्यू रहती हुई नजर आती है। तो ये सिचुएशन में आपको ये स्ट्रैटेजी काम में आती हुई नजर नहीं आएगी। लेकिन जो एक्सपीरियंस ट्रेडर हैं, कुछ सालों से ट्रेड करते आ रहे हैं, उन्हें पता होगा 5000 में से 50 कंपनी ऐसी होती है जो कि 20 डेज को फॉलो करती है, बाकी ऐसी कई कंपनीज आपको मिल जाएगी जो कि 50 डेज के आसपास सपोर्ट लेती हुई नजर आती है। अब हम बात करेंगे कि स्टॉक सिलेक्शन कैसे करना है। सबसे पहली बात, लिक्विड स्टॉक होना चाहिए, लिक्विडिटी भरपूर होनी चाहिए तो ही ट्रेड कीजिए, वरना ट्रेड मत कीजिए। दूसरा है Moving Average का रिस्पेक्ट करना आना चाहिए स्टॉक को। कई बार कैसा होता है, Moving Average ऊपर जा रहा है, ऐसे जाता जा रहा है, लेकिन स्टॉक में बहुत ही वॉलेटाइल मूवमेंट होता है, स्टॉक ऐसे मूव करता है, तो वहां पर बाय करने का मतलब नहीं है, उसे अवॉइड करना है। तीसरा है rising weekly moving average. Weekly moving average देखिए, वीकली चार्ट देखिए, अगर वीकली चार्ट ऊपर जा रहा है तो ही आपको ट्रेड करना है। कई बार क्या होता है, वीकली चार्ट नीचे आता है, लॉन्ग टर्म बेसिस में स्टॉक नीचे आ रहा है, लेकिन शॉर्ट टर्म में तो ऑफकोर्स आपको तेजी दिखाई पड़ सकती है, तो उसे आपको अवॉइड करना है। लॉन्ग टर्म में वीकली चार्ट पर भी स्टॉक आपको ऊपर जाता हुआ नजर आना चाहिए। कौन से स्टॉक को अवॉइड करना है? इलिक्विड स्टॉक को टोटली अवॉइड करना है, लिक्विडिटी नहीं है, वो ऑपरेटर बेस्ड हो जाते हैं। नेक्स्ट है कि जो स्टॉक Moving Average का रिस्पेक्ट नहीं करते हैं, कई बार क्या होता है स्टॉक अगर अच्छा भी है, कोई ब्लू चिप कंपनी भी है, वो भी एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए Moving Average का रिस्पेक्ट नहीं करते हैं, तो वहां पर आपको अवॉइड करना चाहिए। वीकली Moving Average अगर फॉलिंग है या फिर कंसोलिडेटिंग है तो भी आपको अवॉइड करना चाहिए। मैं आपको एग्जाम्पल भी दिखाऊंगा, एल एन टी का एग्जाम्पल है ये। एल एन टी में आप देख पाएंगे 2018 से करके 2019-20 तक स्टॉक हमें कंसोलिडेशन में जाता हुआ नजर आया। वीकली बेसिस में स्टॉक में हमें बहुत ही ज़्यादा कंसोलिडेशन देखने को मिल रहा था, स्टॉक ना ही ऊपर जा रहा था ना ही गिरावट देखने को मिल रही थी। तो इस स्ट्रैटेजी में आपको बाय ऑर्डर मिलेगा ही नहीं। आप देख पाएंगे कितनी भी कोशिश कर लीजिए, अगर मिल भी जाता है तो यहाँ पर आपका स्टॉप लॉस हिट होने के चांसेस भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। टीसीएस का एग्जाम्पल है, 2019 से करके 2020 में आप देख पाएंगे एक साल का कंसोलिडेशन देखने को मिल गया था। तो यहाँ पर भी आपको ये स्ट्रैटेजी फॉलो होती हुई नजर नहीं आती, क्योंकि एक साल के लिए टीसीएस ने अपने Moving Average को रिस्पेक्ट करना छोड़ दिया और ये स्टॉक आपको एक सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस पे काम करता हुआ नजर आता था। तो ऐसी सिचुएशन में आपको स्टॉक को अवॉइड करना चाहिए। जो कंडीशंस मैंने आपको बताई है वो फुलफिल होती है तो ही खरीदारी के बारे में सोचना चाहिए। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज कोई फीडबैक दीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.